नमस्ते बच्चों, स्वागत है आप लोग का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आप लोग को पिछला वीडियो याद होगा जिसमें हमने आपका chapter number four sequences and series को स्टार्ट किया था और उस वीडियो में हमने कुछ बेसिक कंसेप्ट देखे थे। उसके बाद exercise 4.1 का क्वेश्चन नंबर वन भी हमने कंप्लीट कर लिया था। अभी हम लोग आगे के क्वेश्चंस देखने वाले हैं, ठीक है। तो ये है आपका सेकेंड क्वेश्चन। देखो इसमें क्या बोला जा रहा है कि फॉर द जीपी, मतलब जीपी के लिए देखो यहाँ पे आर का वैल्यू दिया गया है, ए का वैल्यू दिया गया है, आपको फाइंड क्या करना है, टी सेवन बताना है। तो बता सकते हैं ना, चलो मैं आपको समझाती हूँ कैसे, क्या क्या दिया गया आप लिखो यहाँ पे गिवन में। R is equal to one by three and A is equal to nine, we have to find the value of T seven, right. तो ये वाला हम फॉर्मूला यूज करेंगे, T N is equal to A R raise to N minus one. हमें क्या बताना है, टी सेवन। तो यहाँ पर लिखते हैं T seven is equal to A का वैल्यू नाइन और आर का वैल्यू कितना हो जाएगा वन अपॉन थ्री, एन का वैल्यू क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे टी, टी क्या था, टी एन था, यहाँ पे टी सेवन लिखा, मतलब एन के प्लेस पे सेवन लिखा ना, तो एन का वैल्यू यहाँ पे सेवन हो जाएगा, सेवन माइनस वन, ओके। अब इसको आगे करते हैं तो देखो nine into one by three, seven minus one करेंगे तो सिक्स, मतलब इसका पावर क्या आ गया, सिक्स आ गया, राइट। अभी इसको सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर मैं लिखूंगी T seven is equal to nine into one raise to six. अच्छा इसका वैल्यू बताइए, वन रेज टू सिक्स, तो वन का पावर कुछ भी रहने दो, लास्ट में आंसर तो वन ही आता है, तो यहाँ पर आप लिख दीजिए वन। अभी थ्री रेज टू सिक्स का वैल्यू निकालो, तो थ्री रेज टू सिक्स मतलब क्या, थ्री का मल्टीप्लाई करना है सिक्स टाइम, कितने टाइम, सिक्स, तो three into three into three into three into three into three, छः हुआ ना, एक दो तीन चार पाँच छः। चलो मल्टीप्लाई करते, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन थ्री ज़ा एटी वन, एटी वन थ्री ज़ा क्या होता है, एटी वन थ्री ज़ा, एटी वन थ्री ज़ा, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री एट ज़ा twenty four, two hundred forty three. और two hundred forty three three ज़ा क्या होता है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री थ्री ज़ा थ्री टू ज़ा six one seven, seven twenty nine. तो यहाँ पे क्या आ गया, सेवन ट्वेंटी नाइन, राइट। अब इसको कैंसिल करो नाइन से, नाइन वन ज़ा नाइन और नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, नाइन वन ज़ा नाइन, राइट। मतलब यहाँ पे टी सेवन हमको क्या मिला, वन अपॉन एटी वन, समझे। तो ये हो गया आपका टी सेवन का वैल्यू। हमने यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू का फर्स्ट सब क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया। अभी सेकेंड वन देखेंगे, तो इसको भी देखेंगे, लेकिन उससे भी पहले इसको मिटा देती हूँ।
देखिए इसमें क्या क्या दिया गया है, इसमें ए दिया है, आर दिया है, हमें फाइंड करना है टी थ्री। तो यहाँ पे लिखिए सॉल्यूशन, फिर यहाँ पे हम क्या लिखेंगे गिवन। क्या क्या है, ए है seven upon two hundred and forty three, R है आपका one by three, we have to find the value of T three. Formula same formula use करेंगे, T N is equal to A R raise to N minus one. हमें क्या बताना है टी थ्री, तो यहाँ पे लिखा टी थ्री, ए का value seven upon two hundred and forty three into R का value one by three raise to N minus one. अभी यहाँ पे एन का वैल्यू क्या हो जाएगा थ्री, तो यहाँ पे लिखा थ्री माइनस वन, ठीक है। आगे देखिए क्या हो जाएगा, seven upon two hundred and forty three into one by three, इसका पावर क्या आएगा, तो देखिए थ्री माइनस वन करेंगे तो टू, राइट। फिर यहाँ पर seven upon two hundred and forty three into one का स्क्वायर करो वन ही आएगा, थ्री का स्क्वायर कर दो नाइन आ जाएगा। अब दोनों का मल्टीप्लाई कर दो तो सेवन वन सा सेवन, नाइन थ्री सा twenty seven, carry two, nine four सा और thirty six, thirty six, thirty eight हो जाएगा। फिर नाइन टू सा एटीन, नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी वन, कितना आ गया, इतना आएगा टू वन एट सेवन। नहीं नहीं कुछ तो गड़बड़ किया है, है ना, एक बार फिर से चेक करते रुको एक मिनट। नाइन थ्री ज़ा थ्री थ्री ज़ा नाइन, ओके ये तो बराबर है, नाइन थ्री ज़ा twenty seven carry two, nine four ज़ा thirty six, thirty seven thirty eight, फिर नाइन टू ज़ा eighteen, nineteen twenty twenty one, okay बराबर है, टू वन एट सेवन ही आएगा। अभी ये कैंसिल हो सकता है क्या, तो ये कैंसिल नहीं होने वाला, यही होगा इसका फाइनल आंसर। तो लिख देते हैं हम यहाँ पे therefore T three is equal to seven upon two one eight seven, समझे। तो ये क्या है आपका फाइनल आंसर, यानी कि टी थ्री का वैल्यू। तो सेकेंड सब क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। अभी थर्ड वन देखेंगे, तो इसमें देखिए ए दिया है, आर दिया है, हमें फाइंड करना है टी सिक्स। तो यहाँ पे लिखेंगे सॉल्यूशन, जो कुछ भी लिखा दिया गया है उसको हम लोग गिवन में लिख लेते हैं। तो A is equal to seven, R is equal to minus three, हमें क्या फाइंड करना है टी सिक्स। ओके, फॉर्मूला तो same, T N is equal to A R is to N minus one. हमें फाइंड करना है टी सिक्स, ए का वैल्यू है सेवन और आर का वैल्यू है minus three raise to N minus one, तो एन का वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगा सिक्स माइनस वन, राइट। फिर आगे देखिएगा सेवन इंटू माइनस थ्री और सिक्स माइनस वन करेंगे तो फाइव आ जाएगा। अभी माइनस थ्री का मल्टीप्लाई फाइव टाइम करके बताओ कितना आता है, तो आ, करके देखना पड़ेगा ना, चलो उंगली पे करते हैं। देखो पहले यहाँ पे लिख देते ना, T six is equal to seven into इसका वैल्यू क्या आएगा। एक बात तो कंफर्म है कि यहाँ पे जो भी आंसर आएगा वो माइनस में आएगा। क्यों माइनस में? क्योंकि यहाँ पे कौन सा नंबर है, ऑड नंबर है, है ना। देखो minus minus plus, plus minus minus, minus minus plus, plus minus minus, मतलब लास्ट में हमारा आंसर जो कुछ भी आएगा वो माइनस में ही आएगा। अभी फाइव, अ, थ्री का फाइव टाइम मल्टीप्लाई करो, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन थ्री ज़ा एटी वन, एटी वन थ्री ज़ा टू हंड्रेड एंड फोर्टी थ्री, अभी निकाला था ना, तो यहाँ पे लिख देते हैं टू हंड्रेड एंड फोर्टी थ्री। चलो मल्टीप्लाई करते हैं और लास्ट में हम आंसर लिख देते हैं। सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, अ, कैरी टू, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट थर्टी, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन। यहाँ पे टी सिक्स कितना आया, minus seventeen hundred and one. Okay, तो ये हो गया टी सिक्स का वैल्यू। अब उसके बाद ये है आपका फोर्थ सब क्वेश्चन, इसमें क्या गिवन है, चलो फटाफट से लिखते हैं। A is two by three, T six is one sixty two, we have to find the value of R. तो कैसे फाइंड करेंगे? Same formula, T N is equal to A R raise to N minus one. Okay, यहाँ पे टी सिक्स का वैल्यू दिया गया है तो टी सिक्स लिख दो। फिर ए का वैल्यू क्या है, टू बाई थ्री है, तो यहाँ पे टू बाई थ्री लिखो। आर का वैल्यू हमें नहीं पता तो इसको आप ऐसे ही, अ, रहने दो, ठीक है, जो नहीं पता है उसको ऐसे ही रहने दो। एन का वैल्यू क्या हो जाएगा, यहाँ से लो, एन का value six minus one. T six कितना है, वन हंड्रेड एंड सिक्सटी टू, तो यहाँ पे लिख देते हैं वन हंड्रेड सिक्सटी टू, फिर two by three R six minus one किया तो five. Okay, R raise to five आ गया। अब क्या करें, तो ये जो टू बाई थ्री दिखाई दे रहा है ना, इसको इधर ले लेते हैं, तो क्या हो जाएगा one hundred sixty two into three ऊपर टू नीचे, पता है ना रूल, ये इधर डिवाइड में इधर आए तो मल्टीप्लाई में, ये इधर ऊपर इधर आए तो नीचे, is equal to R raise to five. अब क्या करना है, देखो टू वन ज़ा यहाँ पे और टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू वन ज़ा टू, एटी वन आ गया। क्या आया, यहाँ पे लिखती हूँ ना, eighty one into three is equal to R raise to five. Okay, हमें तो आर का वैल्यू चाहिए, तो कैसे निकालेंगे, सुनो मैं आपको बताती हूँ। ये जो एटी वन है इसको मैं और किस तरीके से लिख सकती हूँ, थ्री को कितने बार मल्टीप्लाई करोगे तो एटी वन मिलता है, कितने बार, चार बार। नहीं भरोसा है चलो मल्टीप्लाई करके देखो, ध्यान से देखना। थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन थ्री ज़ा एटी वन, मतलब एटी वन को मैं कैसे लिख सकती हूँ, three raise to four into three which is equal to R raise to five. ठीक, ये भी थ्री ये भी थ्री, तो एक ही बार लिखना, ये जो पावर्स है वो प्लस हो जाएंगे, तो फोर और यहाँ पे कुछ नहीं मतलब वन, फाइव हो गया, three raise to five R raise to five. अब बता सकते हैं ना आर का वैल्यू, कंपेयर करो दोनों को, three raise to five is equal to R raise to five, three R, three R, R का वैल्यू थ्री, तो यहाँ पे लिख देते therefore R is equal to three. बस ये हो गया आपका फाइनल आंसर। देखा आपने, हमने आर का भी वैल्यू निकाल लिया और इस तरीके से हमने Question number 2 सॉल्व कर लिया। यहाँ पर देखिएगा ये है आपका थर्ड क्वेश्चन। तो इसमें क्या बोला गया है कि which term of the GP, ये जीपी है, ठीक है, ये जो sequence दिया गया है जीपी है, इस फाइव रेज टू टेन। अभी इसका मीनिंग क्या हुआ मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करती हूँ, सुनिए। जैसे ये आपका फाइव है तो इसको मैं, मैंने फाइव लिख दिया, ये ट्वेंटी फाइव है तो इसको मैंने फाइव का स्क्वायर लिख दिया, ठीक है, ये वन ट्वेंटी फाइव है तो यहाँ पे मैंने फाइव रेज टू थ्री लिख दिया, क्योंकि वन ट्वेंटी फाइव, अ, जो है वो कैसे आएगा जब हम फाइव को थ्री टाइम मल्टीप्लाई करेंगे तब। फिर सिक्स ट्वेंटी फाइव, तो इसके प्लेस में मैं फाइव रेज टू फोर लिख सकती हूँ, क्योंकि जब मैं फाइव का मल्टीप्लाई फोर टाइम करूँगी ना तो मुझे क्या मिलेगा सिक्स ट्वेंटी फाइव, ठीक है। मतलब ये हो गया पहला टर्म, ये हो गया सेकंड, ये हो गया थर्ड और ये हो गया फोर्थ टर्म। तो हमको बताना यहाँ पर क्या है, देखो ऐसे ही जब आप आगे जाते जाओगे तो एक प्लेस ऐसा भी आएगा जहाँ पर आपको फाइव रेज टू टेन मिलेगा, ठीक है। जैसे फाइव रेज टू वन मिला, यहाँ पे कुछ नहीं मतलब वन, जैसे फाइव रेज टू टू है, फाइव रेज टू थ्री है, उसी प्रकार से जब हम आगे जाते जाएँगे तो हमको क्या मिलेगा, फाइव रेज टू टेन मिलेगा, ठीक है। अब आपको यहाँ पर ये बताना है कि ये जो फाइव रेज टू टेन है ना, ये कौन सा टर्म होगा, ठीक है। फाइव रेज टू टेन कौन सा टर्म होगा। जैसे ये वाला है आपका फर्स्ट टर्म, ये है आपका सेकेंड टर्म, ये है आपका थर्ड टर्म। वैसे ही आप ये बताओ कि ये कौन सा टर्म होगा, ठीक है। आंसर बताओ, आंसर एन का वैल्यू बताओ। जैसे ये तीसरे नंबर पे, तीसरे प्लेस पे है तो इसको हमने टी थ्री बोला, ये फोर्थ प्लेस पे है ना तो इसको हमने टी फोर बोला, ठीक है। उसी प्रकार से ये कौन से प्लेस पे है ये तो बताओ, वही तो हमको बताना है। तो कैसे करेंगे मैं आपको समझाती हूँ, सुनो। ये हमने लिख दिया, ये हमारा sequence हो गया, राइट। sequence मतलब ये हमारा जीपी है, क्योंकि ये sequence क्या है, ऑलरेडी जीपी है, ये देखो क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है। तो अभी इसकी हेल्प से हम क्या करेंगे ना, ये sequence की हेल्प से ए और आर के वैल्यूज यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद ये जो फाइव रेज टू टेन है ना, ये आपका कुछ नहीं बल्कि क्या है बताओ, टी एन है, ठीक है। एनथ टर्म यहाँ पे दिया गया, आपको एन का वैल्यू बताना है, ओके। तो कैसे करेंगे मैं आपको समझाती हूँ। देखो सबसे पहले इसे मैं मिटाती हूँ, ये आपको लिखने की जरूरत नहीं है, ये तो मैंने आपको समझाने के लिए बताया, लिखना क्या है वो अब मैं आपको बताती हूँ। देखिए यहाँ पे हमने ये sequence लिख लिया है, राइट। अब इसमें ए का वैल्यू क्या हो जाएगा, फर्स्ट टर्म ए होता है, और यहाँ पे आर क्या होगा, आर हम कैसे निकालते हैं बताओ, R, T two upon T one. तो टी टू यहाँ पे क्या है twenty five, T one is five, cancel करो, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, यानी आर का वैल्यू यहाँ पे बोलो क्या आ गया, फाइव आ गया, राइट। उसके बाद ये जो फाइव रेज टू टेन है ना, ये आपका टी एन है, किसका वैल्यू है, टी एन का आपको याद है ना, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में भी लास्ट टर्म कभी-कभी दिया रहता था, हमसे एन का वैल्यू पूछा जाता था, है ना। तो सेम चीज यहाँ पे है। उसके बाद हमें यहाँ पे फाइंड क्या करना है, तो एन का वैल्यू फाइंड आउट करना है। ओके, तो कैसे करेंगे, सेम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, T N is equal to A into R raise to N minus one. T N का वैल्यू कितना है बताओ, five raise to ten. Okay, A कितना है फाइव, आर कितना है five raise to N minus one. तो एन का वैल्यू हमें नहीं पता, एन का वैल्यू ही तो हमको बताना है। ओके, अब उसके बाद ये देखो दोनों के बीच में कुछ नहीं, मतलब क्या है, इस तरीके से मल्टीप्लाई का साइन है, क्या है मल्टीप्लाई। ओके, अब यहाँ पे फाइव रेज टू टेन है, यहाँ पे फाइव फाइव, क्या कर सकते हैं सुनो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं। तो जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे ना तो क्या होगा, इनके जो पावर्स है वो प्लस हो जाएँगे। तो इसका पावर कुछ नहीं मतलब वन है, तो क्या हो जाएगा one plus N minus one, ठीक है। उसके बाद ये देखो प्लस वन माइनस वन ये दोनों हो जाएँगे कैंसिल, तो यहाँ पे क्या आया फाइव रेज टू एन, यहाँ पे क्या है फाइव रेज टू टेन। तो अब बताइए एन का वैल्यू क्या होगा, क्या होगा five raise to ten, five raise to N, compare करो दोनों को, कंपेयरिंग बोथ साइड्स, तो एन का वैल्यू हमको मिल जाएगा टेन। यानी ये जो आपका फाइव रेज टू टेन है ना, ये कौन से प्लेस पे होगा, कौन सा टर्म होगा ये, तो टेंथ टर्म होगा, ठीक है। इस जीपी का टेंथ टर्म क्या होगा, फाइव रेज टू टेन। तो चलिए यहाँ पे हम लिख देते हैं, therefore N is equal to ten. Okay, तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर। अभी लास्ट में आप आंसर लिखोगे कैसे, यहाँ पे लिखिएगा therefore five raise to ten is the tenth term of the GP. समझे? देखा आपने कितना आसान था, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना था। एक बार समझ गए ना, फिर ऐसे क्वेश्चंस आएँगे तो आप एकदम आसानी से सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। देखो जो दिया रहता है ना उसको टी एन लेने का, क्या लेने का, टी एन, जैसे मैंने यहाँ पे लिया है, राइट, और फिर एन का वैल्यू आप निकाल सकते हो। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे तो ये भी ज्यादा कुछ ऐसा डिफिकल्ट नहीं है। सुनो, इसमें क्या बोला गया है कि for what values of x four upon three x फिर four upon twenty seven are in GP. सुनो, अगर ये तीनों टर्म्स, ये जो तीनों यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं आपको, अगर ये जीपी में है, ठीक है, अगर ये जीपी में है तो आप एक्स का वैल्यू बताइए, तो बता सकते हैं ना कैसे। सुनिए, यहाँ पे लिखते हैं सॉल्यूशन, ये किसमें है, जीपी में है। यहाँ पे आपका टी वन क्या हो जाएगा, four by three, T two क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, and T three would be four upon twenty seven, ठीक है। अब यहाँ पे मैं लिखती हूँ कि the given sequence is in AP, the given sequence is a GP, ठीक है, ये क्या है, एक जीपी है, राइट। अब अगर ये जीपी है तो यहाँ पर T two upon T one is equal to क्या होगा, T three upon T two, है ना। जब हम लोग रेशियो निकालते हैं जीपी में तो क्या आता है, कांस्टेंट आता है, सेम आता है, यानी इसका रेशियो और इसका रेशियो दोनों का इक्वल ही होगा, है ना। अगर ये जीपी है तो इक्वल होगा और ये जीपी है, ऐसा क्वेश्चन में दिया गया है कि ये जीपी है, ठीक है। तो टी टू यहाँ पे क्या है, एक्स है, तो यहाँ पे मैंने एक्स लिख दिया। T one is four by three is equal to T three is four by twenty seven and T two is x. अब हम क्या करेंगे ना, देखो यहाँ पे एक्स लिख दिया, ये पूरा अपॉन में है ना, तो इसको मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करते हैं तो थ्री ऊपर चला जाएगा, फोर आ जाएगा नीचे, ठीक है, is equal to four upon twenty seven upon x, right. अब क्या करेंगे, तो देखो हम एक काम कर सकते हैं, अ, ये जो है ना थ्री बाई फोर, इसको हम उधर ले लेते हैं, एक्स को इधर, तो एक्स इधर आएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा एक्स इंटू एक्स स्क्वायर, अभी नहीं आएगा, जब मल्टीप्लाई करेंगे तब ना एक्स स्क्वायर आएगा। तो एक्स इंटू एक्स, देखो ये पहले से एक्स था और एक्स इधर आ गया, एक्स इंटू एक्स हो गया। अभी ये दोनों को उधर लेकर के जाते हैं तो four upon twenty seven into four ऊपर चला जाएगा और थ्री आ जाएगा नीचे, राइट, ऐसे, ठीक है। चलो इसको थोड़ा सा नीचे लिखती हूँ, x into x is equal to four by twenty seven into four by three, right. अब क्या कर सकते हैं, तो x इंटू एक्स करेंगे तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा इज इक्वल टू फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, ट्वेंटी सेवन थ्री ज़ा क्या होता है, तो ट्वेंटी सेवन थ्री ज़ा थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, फिर, अ, थ्री टू ज़ा सिक्स, टू एट, एटी वन आ गया, राइट, समझे ना। अब क्या करेंगे, तो देखो यहाँ पे स्क्वायर रूट ले लेते हैं, क्योंकि ये स्क्वायर अगर हटाना है, देखो हमको एक्स स्क्वायर का वैल्यू नहीं चाहिए, हमें एक्स का वैल्यू चाहिए, राइट। तो ये स्क्वायर को समझो आपने इधर ले लिया तो क्या हो जाएगा, ये दोनों आ जाएँगे इस तरीके से रूट में सिक्सटीन अपॉन एटी वन। अब क्या करोगे, सिक्सटीन को रूट से बाहर निकालो, एटी वन को भी रूट से बाहर निकालो, तो आंसर क्या आएगा, फाइनल आंसर एक्स का वैल्यू क्या आएगा, देखिए यहीं पे मैं लिख दे रही हूँ, therefore x is equal to, इसको रूट के बाहर निकालो फोर, एटी वन को रूट को रूट के बाहर निकालो तो नाइन, तो एक्स के वैल्यूज आपको, अ, एक्स का वैल्यू आपको क्या मिला, फोर बाई नाइन, समझे। तो इस तरीके से आपका फोर्थ क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। आई होप कि आपको समझ में आया रहेगा। कुछ भी डाउट है तो आप लोग पूछ सकते हो, है ना। यहाँ पे देखो क्या बोला गया था कि ये sequence एपी है, अब अगर ये एपी है तो जो इसका कॉमन रेशियो, रेशियो है वो भी तो इक्वल होना चाहिए ना, कांस्टेंट होना चाहिए। तो वही कंडीशन हमने यहाँ पे रखा और एक्स का वैल्यू निकाला। क्वेश्चन नंबर फाइव को हम देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या दिया गया है कि इफ फॉर अ sequence, यानी कि एक sequence के लिए, समझिए कोई sequence है, ठीक है, तो उसके लिए T N is equal to ये है five raise to N minus three upon two raise to N minus three. तो हमको क्या शो करना है, देखो show that the sequence is a GP, तो हमको ये प्रूव करना है कि ये sequence जीपी है, ठीक है, ऐसा हमको प्रूव करना है, समझे ना।
और फिर हमको फर्स्ट टर्म बताना है, उसके बाद रेशियो बताना है। तो सबसे पहले ये प्रूफ वाला करो और फिर बाद में हम ए भी बता देंगे, आर भी बता देंगे, ठीक है। तो देखो अगर कोई भी sequence, अ, जीपी है तो वहाँ पे जो आपका कॉमन रेशियो है वो क्या आता है, कांस्टेंट आता है, राइट। तो यहाँ पे मैं लिखती हूँ कि if a sequence is GP, ठीक है, अगर कोई भी sequence जीपी है तो फिर वहाँ पे क्या होना चाहिए, T N plus one upon T N is equal to क्या होना चाहिए बताइए, कांस्टेंट आना चाहिए, है ना। यहाँ पे कांस्टेंट वैल्यू अगर आ गया, मतलब रेशियो निकाला हमने और यहाँ पे कोई भी कांस्टेंट वैल्यू आ गया तो हम बोल देंगे कि दिया गया sequence A P G P, ठीक है, क्या है, जीपी है, ओके। तो ये प्रूव हो जाएगा और फिर उसके बाद हम फर्स्ट टर्म और कॉमन रेशियो तो बता ही देंगे, राइट। तो ये कंडीशन है, T N plus one upon T N is equal to क्या आना चाहिए बोलो, कांस्टेंट आना चाहिए, ओके। अब यहाँ पे T N is equal to दिया क्या है उससे भी तो लिखते हैं, five raise to N minus three upon two raise to N minus three, right. T N तो हमारे पास है लेकिन टी एन प्लस वन हमारे पास नहीं है, तो क्या करेंगे यहाँ पे हम ना T N plus one find करेंगे। कैसे, सुनो एकदम ध्यान से। यहाँ पे लिखते हैं T N plus one, right. तो टी एन क्या है, five raise to N minus three है और क्या है, two raise to N minus three, ये है ना। अब सुनो मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, एन प्लस वन, क्या लिखा है, एन प्लस वन, एन के साथ वन को प्लस कर दिया है, तो यहाँ पे भी मैं क्या करूंगी, वन को प्लस कर दूंगी और सेम चीज यहाँ पे भी मैं करूंगी, क्या करूंगी, इसमें वन को प्लस कर दूंगी, ठीक है। क्योंकि मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, एन प्लस वन, यानी एन में वन को प्लस किया है ना इसके लिए। अब उसके बाद मुझे इसका वैल्यू क्या मिलेगा, देखिए यहाँ पे लिखते हैं therefore T N plus one is equal to, देखो फाइव रेज टू एन और plus one minus three minus two आएगा, उसके बाद यहाँ पे two raise to N plus one minus three minus two, right. तो देखो अभी हमारे पास टी एन का वैल्यू भी है, वो तो क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन था, और ये वैल्यू भी हमने निकाल लिया। अब हम लोग रेशियो निकालते हैं और देखते हैं कि क्या हमको कांस्टेंट वैल्यू मिलता है। अगर कांस्टेंट रहा तभी ये जीपी है, नहीं रहा तो जीपी नहीं है। चलो एक बार चेक करते हैं। तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, T N plus one upon T N is equal to T N plus one कितना आया है, five raise to N minus two upon two raise to N minus two, फिर पूरे के अपॉन में टी एन, टी एन कितना है, five raise to N minus three upon two raise to N minus three, ठीक है। अब क्या करेंगे सुनो, अब ये देखो डिवाइड में अगर मैं मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करूंगी तो ये ऊपर चला जाएगा, तो क्या होगा, ये ऊपर और ये नीचे, देखो कैसे five raise to N minus two upon two raise to N minus two into ये ऊपर जाएगा, two raise to N minus three ऊपर जाएगा, N minus three और नीचे क्या आएगा, ये नीचे आएगा five raise to n minus three, ठीक है। इतना क्लियर है आपको। अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा क्योंकि ऐसे डायरेक्टली इसको सॉल्व करना पॉसिबल नहीं है। तो क्या करें, देखो एक काम करते हैं, यहाँ पे मैं लिखती हूँ, देखो ये जो है ना five raise to n minus two, इसको यहीं पे रहने देते हैं और five raise to n minus three को यहाँ पे ले लेते हैं और इसको उधर, ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन। चलो लिखते हैं यहाँ पे, therefore five raise to n minus two upon में मैं लिखती हूँ five raise to n minus three. देखो मैंने इसको उठाया और यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। ऐसा हम कर सकते हैं ना, इधर उधर तो कर सकते हैं, मल्टीप्लाई है इनके बीच में। फिर two raise to n minus three और अपॉन में आ जाएगा two raise to n minus two. Clear है ना आपको, समझ में आ रहा है क्या किया, अदला बदली कर दी, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे five raise to n minus two तो वैसे ही रहेगा, इसको आप ऊपर ले लीजिए। तो जब आप समझिए ये पूरा ब्रैकेट में है, ठीक है, ये पूरा ब्रैकेट में है, तो जब ये ऊपर जाएगा तो बताओ क्या होगा, ये जो इसका पावर है वो माइनस में हो जाएगा, है ना। कितने बार तो पढ़ चुके हैं कि नीचे से जब ऊपर जाता है तो पावर माइनस में हो जाता है, राइट। तो ये मैंने लिख दिया, फिर इंटू यहाँ पे two raise to n minus three है, ओके। इसको ऊपर लेंगे तो क्या हो जाएगा, समझिए ये पूरा ब्रैकेट में है, ठीक है, ये ब्रैकेट में है, एन माइनस टू ये भी ब्रैकेट में है। अब ये ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस में two raise to minus n minus two, ठीक है, समझ आ रहा है ना। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, तो अब काफ़ी इजी है, सुनो, फाइव इंटू फाइव क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो एक ही बार मतलब फाइव लिखेंगे और फिर जो इनके पावर्स है वो क्या हो जाएंगे, आपस में प्लस हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा मैंने एन माइनस टू और यहाँ पे क्या है, देखो प्लस में यहाँ पे लिखती हूँ और ये माइनस में ऑलरेडी है, तो यहाँ पे क्या आएगा, माइनस आएगा, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया minus n minus three, okay, into यहाँ पे देखो टू, ये भी टू, तो टू को एक ही बार लिखेंगे, इन दोनों को प्लस कर देंगे तो क्या हो जाएगा, n minus three minus n minus two. उसके बाद ये जो ब्रैकेट है इसको हम हटाते हैं तो five raise to n minus two minus plus minus n आ जाएगा, फिर minus minus plus three into यहाँ पे भी सेम चीज़ एन माइनस थ्री और minus plus minus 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 plus, okay, समझे ना। अब यहाँ पे अगर कुछ कैंसिल हो रहा है तो आप कैंसिल कर दो फटाक से, कुछ कैंसिल हो रहा है तो ये देखो ये कैंसिल हो रहा है, क्या कैंसिल हो रहा है, ये दोनों कैंसिल हो रहे हैं, यहाँ पे ये कैंसिल हो रहा है, माइनस टू प्लस थ्री यहाँ पे आ गया five raise to one into minus three plus two यहाँ पे आ गया माइनस वन, ठीक है, two raise to minus one.
अब क्या करेंगे, इसको आप नीचे लो, है ना। देखो ये पावर किसमें है, माइनस में है, मुझे ये पावर माइनस में नहीं चाहिए, तो क्या करूँगी, इसको मैं नीचे ले लूँगी, तो क्या हो जाएगा फाइव अपॉन टू, राइट। तो देखो इसका वैल्यू हमको क्या मिला, T N plus one upon T N, इसका वैल्यू हमको क्या मिला फाइव अपॉन टू, जो क्या है एक कांस्टेंट है, है ना। यहाँ पे देखो हम लिख सकते हैं, यहाँ पे इक्वल इक्वल इस तरीके से लगा दीजिए, इक्वल का sign is equal to is equal to, ठीक है। यहाँ पे लिखते हैं हम therefore T N plus one upon T N is equal to five upon two which is a constant. So therefore ये जो sequence है ये क्या है बताओ, ये जीपी है, है ना। तो जो हमको प्रूव करना था, यही प्रूव करना था ना कि show that the sequence is a GP, तो हमने यहाँ पे प्रूव कर दिया कि ये sequence जीपी है। तो लिख देते हैं यहाँ पे therefore the sequence is a GP, ठीक है, ये जीपी है। अब हमको फर्स्ट टर्म बताना था और कॉमन रेशियो बताना था, ठीक है। तो ये जो है ये बताइए क्या है आपका कॉमन रेशियो ही है ना, ऐसे ही तो हम लोग रेशियो निकालते हैं। तो यहाँ पर लिख देते हैं आर, आर का वैल्यू हमको मिल चुका है। अब बस बचा हुआ है, क्या बचा है, क्या बचा है, फर्स्ट टर्म निकालने का, मतलब ए, ए कैसे आएगा, देखो T N is equal to क्या दिया है यहाँ पे देखो five raise to N minus three और two raise to N minus three, right. तो यहाँ पे हमको फर्स्ट टर्म चाहिए ना, तो इसके प्लेस पे एन के प्लेस पे वन पुट करेंगे, तो जहाँ पे भी एन है वहाँ पे वन, तो वन माइनस थ्री, यहाँ पे वन माइनस थ्री हो जाएगा। तो चलो माइनस करो, five raise to one minus three करेंगे तो माइनस टू, यहाँ पे और two raise to one minus three करेंगे तो क्या आएगा माइनस टू, ठीक है, माइनस टू, यहाँ पे दोनों का पावर क्या है माइनस टू माइनस टू। तो क्या करेंगे, यहाँ पे कुछ तो कर सकते हैं, सुनो यहाँ पे मैंने लिखा T one is equal to, देखो एक काम करते हैं, इसको ऊपर ले लेते हैं, इसको नीचे, इससे क्या होगा ये जो पावर माइनस में है ना वो प्लस में चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो इसको मैंने ऊपर लिया तो टू का स्क्वायर हो जाएगा, इसको नीचे लिया तो फाइव का स्क्वायर हो जाएगा। अब टू का स्क्वायर फोर होता है, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव होता है, तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, therefore T N is equal to four upon twenty five, समझे। तो ये हो गया आपका फर्स्ट टर्म। हमको फर्स्ट टर्म बताना था, तो देखिए हमने फर्स्ट टर्म भी बता दिया, रेशियो भी बता दिया और साथ ही साथ ये भी प्रूफ कर दिया कि sequence क्या है, जीपी है, ठीक है। तो ये है आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का सॉल्यूशन। आई होप कि आपको क्लियर हुआ रहेगा सब कुछ, ध्यान से समझने की कोशिश करोगे तो सब कुछ समझ में आएगा, ठीक है।
तो यहाँ पे हमने पांच क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं इस एक्सरसाइज के, अभी भी पांच क्वेश्चंस बचे हुए हैं तो उनको हम कब करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है। अब से ना वर्ड प्रॉब्लम शुरू हो रहे हैं, अब उसमें भी ज़्यादा कुछ डिफिकल्ट नहीं है, आप समझ जाओगे। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो चलो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।